मच्छर आपको काटने से पहले 100 दफा सोचेगा। अगर आप भी मच्छरों की वजह से परेशान हैं तो आज मैं लाई हूं आपके लिए बहुत ही जबरदस्त घरेलू टिप्स जो करेंगी मार्केट में बिकने वाली केमिकल से भरी स्प्रेज, लोशन, जलेबी, मैट्स की छुट्टी और जीरो खर्च में तैयार होने वाली ये चंद टिप्स आपकी जिंदगी और आपके घर से करेंगी मच्छरों का मुकम्मल तरीके से सफाया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। गर्मियों की आमद के साथ ही मच्छरों का भी मोस्ट welcome हो चुका है। तो मच्छर आने की बहुत सी वजूहात हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि अगर घर में मच्छर दाखिल हो चुके हैं तो इनसे कैसे बचा जाए और इनको घर से कैसे भगाया जाए। तो आज मच्छरों से बचाव के लिए बहुत ही नेचुरल टिप्स लेकर आई हूँ, क्योंकि बाजार में मिलने वाली केमिकल्स वाली चीज़ें आपकी स्किन के लिए मच्छरों से भी ज़्यादा खतरनाक होती हैं। तो यहाँ पर मैंने लहसुन के चंद जवे ले लिए और उनको अच्छे तरीके से मैं हाथ की मदद से ग्राइंड कर लूँगी। आपने भी इसी तरीके से लहसुन को ग्राइंड करना है और ग्राइंड करके इसको सेपरेट निकाल लें। लहसुन की खुशबू मच्छरों को बहुत ज़्यादा नापसंद होती है। यही वजह है कि जो लोग लहसुन बहुत ज़्यादा खाते हैं मच्छर उनको इतना ज़्यादा नहीं काटते, क्योंकि मच्छरों को उनके स्किन पोर्स में से लहसुन की खुशबू आती है। तो उसके बाद आपने घर में मौजूद पेट्रोलियम जेली लेनी है और अपनी मर्ज़ी से पेट्रोलियम जेली की मिकदार इस पिसे हुए लहसुन में शामिल कर लेनी है। आप चाहें तो लहसुन को चॉप भी कर सकते हैं, ग्राइंडर में भी चॉप कर सकते हैं। और वैसलीन को इसमें शामिल करने के बाद अच्छे तरीके से आपने दोनों चीज़ों को मिक्स करना है। वैसलीन मिक्स करने का मकसद ये है कि कुछ लोगों को लहसुन से इरिटेशन होती है कि अगर स्किन पर इसको लगाया जाए तो वो इरिटेट फील करते हैं। तो वैसलीन मिक्स कर देने से जब भी आप इस टिप को ट्राई करेंगे तो आपकी स्किन पर किसी किस्म की कोई इरिटेशन नहीं होगी। मेरे पास यहाँ पर वैसलीन कम थी, इसीलिए मैंने इसको उसी डिब्बे में डालकर स्टोर कर लिया। अब आपने इसको तैयार करने के बाद फ्रिज में स्टोर करना है और आप इसको एक हफ्ता भर के लिए बनाकर रख सकते हैं। उससे ज़्यादा देर तक इसको मत बनाकर रखें, ठीक है। जब भी बनाना हो इसको हफ्ते के लिए दोबारा से रेडी कर लें। और जब भी आपको रात को सोना हो या कहीं बाहर जाना हो जहाँ पर मच्छर बहुत ज़्यादा हो तो इसको अपने हाथों या अपनी बॉडी पर लगा लें। बच्चों के लिए भी ये बहुत ही सेफ टिप है। उसके बाद चंद ऐसे पौधे हैं जिनको मच्छर बिल्कुल पसंद नहीं करता, क्योंकि मच्छर भी एक जानदार चीज़ है, तो हर जानदार चीज़ की कुछ पसंद और कुछ नापसंद होती है। जैसे मैंने आपको अपने एक वीडियो में चूहों के बारे में बताया, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो इसी तरह चंद पौधे ऐसे हैं जिनकी खुशबू की वजह से मच्छर दूर भागता है, जिनमें पुदीने का पौधा शामिल है, गेंदे के फूल का पौधा शामिल है और लेमन ग्रास का पौधा शामिल है। ये चंद पौधे ऐसे हैं जिनको आप उस जगह पर ज़रूर लगाएं जहां से मच्छरों के आने का ज़्यादा खतरा होता है। अपने कमरे के बाहर लगाएं, टेरेस पे लगाएं। तो पौधे लगाने के अलावा चले आए एक और टिप भी आपके साथ शेयर करती हूँ। आपने यहाँ पर पुदीने के चंद पत्ते ले लेने हैं, मैंने यहाँ पर चंद पत्ते उतार लिए और उतारने के बाद हैंड ग्राइंडर की मदद से मैं अच्छे तरीके से इनको ग्राइंड कर लूँगी। ये टिप्स शेयर करने का मकसद यही है क्योंकि मेरे अपने बच्चे छोटे हैं, तो जब भी हम बाजार से केमिकल्स वाली चीज़ें उन पर अप्लाई करते हैं ना, तो ये उनके साथ बड़ा ज़्यादा जुल्म है, क्योंकि बाज़ औक़ात हमें पता नहीं होता कि उन चीज़ों में किस तरह की, किस नौइयत के केमिकल्स शामिल हैं जो बच्चे की स्किन को बहुत ज़्यादा ख़राब करते हैं और ये अब्जॉर्ब होते जाते हैं बच्चे की स्किन के अंदर और ये डिफरेंट बीमारियों का बायस बनते हैं। इसलिए इन केमिकल्स को काइंडली अवॉइड करें। उसके बाद जो जलेबी मैट्स भी आप इस्तेमाल करते हैं, ये अस्थमा की बहुत बड़ी रीज़न है, तो इनको भी अवॉइड करें, ये एक स्लो पॉइजन है। अच्छा देखिए जी, पुदीना बहुत अच्छे तरीके से ग्राइंड हो चुका है। अब आप चाहें तो इस तरीके से पुदीने का पानी लेकर अपनी स्किन पर लगा लें, इससे भी मच्छर आपको नहीं काटेगा। मैं पहले ही बता चुकी हूँ कि इसकी खुशबू जो है वो मच्छरों को बिल्कुल पसंद नहीं है, ठीक है। लेकिन इसके अलावा भी एक बहुत ज़बरदस्त टिप है मेरे पास। आपके घर में अगर कोकोनट ऑयल मौजूद है, सरसों का ऑयल मौजूद है, तो आपने इन दोनों ऑयल में से कोई ऑयल ले लेना है। मेरे पास यहाँ पर कोकोनट ऑयल नहीं था, अगर वो हो तो वो ज़्यादा मैं प्रेफर करूँगी क्योंकि वो स्किन वाइटनिंग का काम भी करता है। तो मेरे पास यहाँ पर सरसों का ऑयल था, मैंने वही ले लिया और इसमें शामिल कर लिया। तो आपने इस पेस्ट को अच्छे तरीके से इस ऑयल में मिक्स करना है और इसको 1 घंटे के लिए पड़ा रहने देना है, ठीक है। उसके बाद आपने इसको अपनी स्किन पर अप्लाई करना है। 1 घंटे के लिए जब आप इसको पड़ा रहने देंगे तो इसका असर बहुत अच्छे तरीके से इस ऑयल में शामिल हो जाएगा। अगर ओवरनाइट पड़ा रहे तो ये तो ज़्यादा अच्छी बात है। तो आप इसको बनाकर स्टोर कर सकते हैं और रात को सोने से पहले, शाम को, या अगर आपको कहीं पर बाहर जाना है जहाँ पर मच्छर बहुत ज़्यादा है, वहाँ पर आप इसको ज़रूर अप्लाई करें। इसी के साथ बहुत से लोग ऐसे हैं जो मेरी वीडियो को देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, तो काइंडली अगर मेरी कोई भी टिप आज की वीडियो पे अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर आपने नहीं जाना और बेल आइकन को दबा देना है ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो फौरी तौर पर आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। उसके बाद मेरी नेक्स्ट टिप भी बहुत ही ज़्यादा आसान और मच्छरों को दूर भगाने के लिए बहुत ही ज़्यादा मौसर साबित होगी। जी हाँ, ऐसे फल और फ्रूट जिनमें सिट्रिक एसिड शामिल है मच्छरों को बिल्कुल भी पसंद नहीं होते। मच्छर सिट्रिक एसिड की खुशबू से दूर भागते हैं और लेमन और माल्टे वगैरह में तो इस खुशबू का क्या कहना। तो इसी के लिए मैंने एक लेमन को काट कर उसके 2 हिस्से कर लिए हैं। अब आपने लेने हैं घर में मौजूद लौंग, और जिस तरीके से मैं लौंग को लेमन में लगा रही हूँ इसी तरीके से आपने भी लौंग को लेमन में लगा देना है। अब आप जहां पर भी सोते हैं अपनी साइड टेबल्स पर इनको रख लें, या फिर जहां पर आप बैठे हैं वहां पर आप इस लेमन को रख दें, तो जितना भी मच्छर आपके नज़दीक भिन भिनाता है ना, वो नहीं भिन भिनाएगा और आपसे दूर भाग जाएगा। तो ये नन्ही सी टिप आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसके अलावा माल्टों के छिलकों को सुखाकर उनका पाउडर बना लें और किसी जार में डालकर अपने बेड के नज़दीक रख लें, उससे भी मच्छर बहुत जल्दी दूर भाग जाता है।
उसके बाद मेरी नेक्स्ट टिप लहसुन से रिलेटेड है। जी हाँ, आज आप अम्मी से बहुत सी गालियाँ खाने वाले हैं क्योंकि आज हम बहुत सा लहसुन ज़ाया करने वाले हैं। तो जी आपने लेने हैं लहसुन के चंद जवे। अब बहुत सा मच्छर हमारे घर की डस्टबिन में मौजूद होता है और डस्टबिन की वजह से वो घर में दाखिल हो जाता है। तो आपने डस्टबिन में चंद जवे लहसुन के शामिल कर देने हैं। ये बहुत दिन तक डस्टबिन में अपना काम करते रहेंगे और उस जगह पर जहां पर मच्छर ज़्यादा भिनभिनाता है या किसी कमरे में मच्छर आ चुका है वहां पर भी आप लहसुन के चंद जवों को फैला दें, इससे मच्छर दूर भाग जाएगा और आप उसकी भिनभिनाहट से बच जाएंगे। उसके बाद दोबारा से हम लेंगे थोड़ा सा लहसुन और 1 लीटर पानी मैंने पैन में डालकर रखा है। अब आप चाहें तो इस लहसुन को चॉप करके डालें, वो ज़्यादा बेहतर है। मैंने तो इसी तरीके से इस लहसुन को शामिल कर दिया और फ्लेम ऑन करके मैं इस पानी को बॉयल होने के लिए छोड़ दूंगी। जो भी आपके घर में लहसुन छीलता है ना, आज तो आपको उससे पक्की गालियां पड़ने वाली हैं, लेकिन आपने घबराना नहीं है क्योंकि आज की टिप्स इस तरीके से जादुई काम करेंगी कि बाद में सभी आपको दाद देंगे। तो अच्छे तरीके से आपने पानी को बॉयल करना है, इतना बॉयल करना है कि इसकी क्वांटिटी आधी हो जाए। मतलब अगर आपने 1 लीटर पानी शामिल किया है तो ये बॉयल होकर आधा लीटर रह जाए, ठीक है। उसके बाद आपने इस पानी को स्टेन कर लेना है और स्टेन करने के बाद आपने इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देना है, क्योंकि गरम गरम को इस्तेमाल करके भाई अपना आप जलाना नहीं है, इसको ज़रा ठंडा होने दें। उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि इस पानी का हम क्या करने वाले हैं। देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया, बहुत अच्छे तरीके से लहसुन का तमाम असर इस पानी में शामिल हो चुका है। ठंडा करने के बाद हमने ली है एक स्प्रे बॉटल और इस बॉटल में हम इस तमाम पानी को शामिल कर देंगे। इस पानी को एक दफ़ा बनाकर आप चंद दिनों के लिए स्टोर भी कर सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। उसके बाद स्प्रे बॉटल को अच्छे तरीके से बंद कर दें। अब आप इस पानी को अपनी स्किन पर स्प्रे करें, अपने कपड़ों पर स्प्रे करें, क्योंकि बाज़ औक़ात हमने लॉन के पतले कपड़े पहने होते हैं और मच्छर इतना ज़्यादा ताकतवर होता है कि वो कपड़ों के ऊपर से हमें काट रहा होता है बहुत ज़ोर से। तो आप अपने कपड़ों के ऊपर इसको स्प्रे करें, इसको जाली के दरवाज़ों पे स्प्रे करें, पर्दों में स्प्रे करें। बाज़ औक़ात मच्छर पर्दे के पीछे वाली तह में छुप के बैठा होता है, बेड के नीचे बैठा होता है। तो ऐसी तमाम जगह जहाँ पर मच्छर पाए जाने के चांसेस हों वहाँ पर इस पानी को स्प्रे करें। मेरे बच्चे अक्सर बाहर घूम रहे होते हैं, शाम के टाइम पर भी टेरेस पर खेल रहे होते हैं, तो मैं उनके कपड़ों पर इस पानी को स्प्रे कर देती हूँ। इसमें किसी किस्म की कोई स्मेल आपको नहीं आएगी, लेकिन मच्छरों को ज़रूर आएगी, क्योंकि उसकी जो स्मेलिंग सेंस है ना बहुत ज़्यादा तेज़ होती है। तो ये स्प्रे एक तो नेचुरल है और आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। उसके बाद हम तैयार करने वाले हैं मच्छरों को पकड़ने के लिए एक ट्रैप। तो इसके लिए आपने शामिल करने हैं 2 चीनी के चम्मच भर के। यहाँ पर मैंने पीसी हुई चीनी ली है और अब हम लेंगे एक यीस्ट का पैकेट। ये बआसानी आपको किसी भी किराना स्टोर से मिल जाएगा। ये पूरा पैकेट आपने इस चीनी में शामिल करना है। आज हम करने वाले हैं मच्छरों का बहुत ही ज़बरदस्त इलाज और भर भर के करने वाले हैं उनकी पिटाई। तो उसके लिए हम बना रहे हैं ये ट्रैप। उसके बाद आपने एक पतीली में पानी को गर्म करना है।
इन तमाम चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लें और पानी को गर्म कर लें। मैंने यहाँ पर 1 लीटर तकरीबन पानी को गर्म किया है और उसके बाद आपने लेना है कोई भी गहरे रंग की बास्केट, ठीक है। यहाँ पर गहरे रंग की बास्केट लेना ज़रूरी है। मेरे पास भी बास्केट नहीं थी तो खैर मैंने तो किसी की उठाई है, लेकिन आपके पास अगर अपनी है तो अपनी ही इस्तेमाल कीजिएगा, ये ना हो किसी से लड़ाई हो जाए। उसके बाद तमाम पानी इस बास्केट पे शामिल कर दें और जो मिक्सचर हमने रेडी किया है चीनी और यीस्ट का, वो भी इस पानी में शामिल करके अच्छे तरीके से इनको मिक्स कर लें। आज की टिप्स ट्राई करने के बाद आपके घर के मच्छर बेचारे सोचते ही रह जाएंगे और भागने पर मजबूर हो जाएंगे। अच्छा जी, ये तमाम मिक्सचर को मैंने अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया। अब आपने घर में मौजूद कोई भी कार्टून लेना है या कोई डिब्बा लेना है इस साइज़ का जिसमें ये जो बास्केट है ना वो आ जाए। तो अगर आपके पास ऊपर से कवर्ड वाला कार्टून मौजूद हो तो वो ज़्यादा बेस्ट है। मेरे पास नहीं था, इस तरीके का डिब्बा ही था, तो मैंने इसमें इस बास्केट को डालकर रख दिया। अब जहाँ पर भी घर में मच्छर आने के ज़्यादा चांसेस हैं वहाँ पर इसको रख दें, लेकिन बच्चों की पहुँच से आपने दूर रखना, ये ना हो कि मच्छरों को भगाते भगाते आप घर के बच्चों को जला बैठें और घर की माएँ मुझे गालियाँ देती रहें, तो ऐसा नहीं करना आपने मेरे साथ। और जी अगर आज की कोई भी टिप आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दें, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें क्योंकि बहुत मेहनत लगती है कोई भी वीडियो बनाने में। अल्लाह हाफिज़।